दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, मध्यकालीन भारतीय इतिहास में मुगल काल बहुत ही महत्वपूर्ण खंड है। आज इसमें आप पढ़ेंगे बादशाह अकबर से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, अकबर अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 को अमरकोट के राजा बीरसाल के महल में हुआ था। अकबर जो था, अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 को अमरकोट के राजा बीरसाल के महल में हुआ था। 14 फरवरी 1556 को पंजाब में गुरदासपुर जिले के निकट कलानौर नामक स्थान पर अकबर को बादशाह घोषित किया गया। तो अकबर को बादशाह कहाँ पर घोषित किया गया? पंजाब के गुरदासपुर जिले के निकट कलानौर नामक स्थान पर अकबर को बादशाह घोषित किया गया था। दोस्तों, बादशाह घोषित करते समय या बादशाह बनते समय अकबर की आयु तेरह वर्ष थी। तो ये आपको जानकारी होनी चाहिए कि अत्यंत अल्पायु में ही अकबर भारत का बादशाह बन गया था। दोस्तों, शाह अब्दुल माली ने अकबर के राज्याभिषेक में सम्मिलित होने से इनकार कर दिया था। तो किसने अकबर के राज्याभिषेक में सम्मिलित होने से इनकार किया था? ये था शाह अब्दुल माली। दोस्तों, हुमायूं अकबर को क्या कहता था? तो हुमायूं जो कि अकबर के पिता था, उसको फरजंद यानी उसका अर्थ होता है पुत्र, तो हुमायूं अकबर को फरजंद पुकारता था। और अकबर ने अपने संरक्षक बैरम खां को अपना वकील या वजीर नियुक्त किया था और उसे खान ए खाना की उपाधि से विभूषित विभूषित किया था। दोस्तों, बैरम खां अकबर के संरक्षक रहे और बैरम खां 1560 ईस्वी तक अकबर के संरक्षक के रूप में कार्य किए थे। पानीपत के युद्ध के बारे में जानते हैं। दोस्तों, पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच हुआ था। ये 5 नवंबर 1556 को हुआ था, अकबर और अफगान शासक हेमू के बीच। इस युद्ध में अकबर को विजय प्राप्त हुई थी और अकबर ने 1561 में आधम खां को मालवा पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। मालवा पर आक्रमण करने के लिए अकबर ने आधम खां को भेजा था। दोस्तों, मुगल सेना और मालवा के शासक बाज बहादुर के मध्य युद्ध हुआ था, जिसमें बाज बहादुर की हार हुई थी और वह हार कर भाग गया था। बाज बहादुर की पत्नी रूपवती ने जहर खाकर अपने सतीत्व की रक्षा की थी। और दोस्तों, गोंडवाना की रानी दुर्गावती के हिंदू राज्य की योग्य शासिका थी और अकबर के आक्रमण यानी 1564 ईस्वी के फलस्वरूप शत्रु से घिर जाने पर इस वीर रानी ने आत्महत्या कर ली थी।
दोस्तों, अकबर ने सर्वप्रथम किनसे वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? तो कछवाहा राजपूतों से सबसे पहले अकबर ने वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। दोस्तों, जिस समय अकबर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह के लिए जा रहा था, सांगानेर नामक स्थान पर पंद्रह में आमेर का राजा बिहारीमल या जिसको कि भारमल भी कहा जाता है, वो बादशाह की सेवा में उपस्थित हुआ और उसने अकबर की अधीनता तो स्वीकार की ही और अपनी ज्येष्ठ पुत्री हरखाबाई, जिसका कि लोक प्रचलित नाम जोधाबाई था, उसका विवाह करने की इच्छा व्यक्त की। अकबर ने राजा का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और अजमेर से लौटते समय सांभर में उसने राजा बिहारीमल यानी भारमल की पुत्री से विवाह किया। दोस्तों, यह अकबर का प्रथम राजपूत कन्या से विवाह था और इसी राजपूत राजकुमारी से शाहजादे सलीम यानी जहांगीर का जन्म हुआ था। बिहारीमल यानी भारमल पहला राजपूत राजा था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की थी। तो याद रखिएगा, बिहारीमल या भारमल पहला राजपूत राजा था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की थी। दोस्तों, पंद्रह में मेड़ता के किले पर मुगलों का अधिकार हो गया था। पंद्रह में मेड़ता के किले पर मुगलों का अधिकार हुआ और पंद्रह ईस्वी में रणथंभौर और कालिंजर के किले पर मुगलों का अधिकार हुआ था। उस समय मेवाड़ पर सिसोदिया वंश का शासक था और पंद्रह में अकबर ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था। राणा उदय सिंह सरदारों की सलाह मानकर किले से निकलकर जंगलों में चला गया और किले की रक्षा का उत्तरदायित्व जयमल को दिया गया था। एक रात जब जयमल किले की दीवार की मरम्मत करा रहा था, तब अकबर ने अपनी बंदूक से निशाना लगाया, जिससे जयमल घायल हो गया और उसकी मृत्यु हो गई थी। दोस्तों, राजपूत स्त्रियों ने जौहर कर लिया और प्रातःकाल फतेह सिंह यानी फत्ता के नेतृत्व में राजपूतों ने मुगलों पर आक्रमण किया और अंत तक लड़ते हुए मारे गए थे। किले में प्रवेश करके अकबर ने हत्याकांड का आदेश दिया, जिसमें हजारों राजपूत मारे गए और ये जो घटना है अकबर के नाम पर काला धब्बा है। बाद में अकबर ने आगरा के किले के द्वार पर जयमल और फतेह सिंह की हाथी पर बैठी हुई मूर्तियाँ भी बनवाई थी। एक तरह से ये अकबर के प्रायश्चित स्वरूप ये निर्माण कार्य किया गया था। दोस्तों, पंद्रह में राणा उदय सिंह की मृत्यु हो गई और उनके बाद उनका पुत्र प्रताप सिंह शासक हुआ और हल्दी घाटी के युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य राणा प्रताप को अपने अधीन लाना था, लेकिन राणा प्रताप ने अकबर की अधीनता नहीं स्वीकार की थी। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह ईस्वी में महाराणा प्रताप और मुगल सेनापति मान सिंह और आसफ खां के मध्य लड़ा गया था।
तो हल्दी घाटी युद्ध के बारे में एक महत्वपूर्ण तथ्य आपको मिला कि हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में महाराणा प्रताप और मुगल सेनापति मान सिंह और आसफ खां के मध्य लड़ा गया था। पंद्रह ईस्वी में दोस्तों महाराणा प्रताप की मृत्यु हो गई थी और अकबर की गुजरात विजय कब हुई थी? बहुत ही महत्वपूर्ण गुजरात विजय है दोस्तों। अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी में गुजरात विजय की थी और पंद्रह सौ इक्यासी में अकबर ने काबुल को और पंद्रह सौ छियासी में कश्मीर को मुगल साम्राज्य के अंतर्गत शामिल कर लिया था। एक महत्वपूर्ण वर्ष है सन 1601। सन 1601 में असीरगढ़ के युद्ध में अकबर ने मीरन बहादुर को पराजित किया और असीरगढ़ के किले पर मुगलों का अधिकार हो गया था। 1580 में जौनपुर के एक धर्मगुरु मुल्ला मजदी, 1580 ईस्वी में जौनपुर के एक धर्मगुरु थे मुल्ला मजदी, इन्होंने सभी मुस्लिमों को अकबर के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए फतवा जारी किया था। तो अकबर के विरुद्ध जो फतवा जारी हुआ था वो जौनपुर से जारी हुआ था। दोस्तों शाहजादा सलीम जो कि अकबर का पुत्र था, उसने जब विद्रोह करके इलाहाबाद में स्वतंत्र शासक की तरह व्यवहार करना आरंभ किया, तब अकबर ने 1602 ईस्वी में दक्षिण से अबुल फजल को बुलाया था और उसी समय सलीम के इशारे पर ओरछा के बुंदेला सरदार वीर सिंह देव ने मार्ग में अबुल फजल की हत्या कर दी थी। दोस्तों मुगल शासन व्यवस्था की बात की जाए तो मुगल शासन व्यवस्था को स्थापित करने का श्रेय अकबर को है और अकबर की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता जो थी उसका केंद्रीकृत प्रशासन या केंद्रीय शासन व्यवस्था, बादशाह का पद और अधिकारों और कर्तव्यों की व्याख्या। इसके अलावा प्रांतीय शासन, लगान व्यवस्था, मुद्रा व्यवस्था, मनसबदारी व्यवस्था, इन सभी को उसके समय में सफलता प्राप्त हुई और वह उनके उत्तराधिकारियों के लिए आधार स्वरूप बना, जिससे उसके उत्तराधिकारियों ने महत्वपूर्ण ढंग से शासन किया। दोस्तों अकबर एक महान शासक था जिसका साम्राज्य अफगानिस्तान से लेकर कश्मीर तक, गोदावरी नदी के किनारे तक भी विस्तृत था। तो अकबर का महान शासक और उसका साम्राज्य भी विशाल था। अफगानिस्तान और कश्मीर से लेकर दक्षिण में गोदावरी नदी के किनारे तक विस्तृत था। संपूर्ण सत्ता जो थी वो अकबर में निहित थी, इसलिए वह प्रसा के फ्रेडरिक महान और इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ की तरह प्रबुद्ध निरंकुश शासक कहा जाता है। तो अकबर को दोस्तों प्रबुद्ध निरंकुश शासक भी कहा जाता है। दोस्तों अकबर के शासनकाल में कानून की दृष्टि से सभी समान थे। तो यह एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि अकबर के शासनकाल में कानून की दृष्टि में सभी समान थे।
दोस्तों, अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत मीर बख्शी जो होता था वो सैन्य विभाग का प्रमुख था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, मीर बख्शी सैन्य विभाग का प्रमुख होता था और मीर बख्शी का काम सैनिकों का वेतन और सैनिक संगठन से संबंधित था। अकबर ने 1573 में घोड़ों को दागने की प्रथा का पुनः प्रचलन करवाया, जिससे सेनापति अपने घोड़े न बदल सकें अथवा एक घोड़े को दो बार न प्रस्तुत कर सकें। 1574-75 में अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था के आधार पर सैनिक संगठित किया। मनसब का अर्थ दोस्तों श्रेणी या पद तथा मनसबदार का अर्थ उस अधिकारी से होता था जिसे शाही सेना में एक पद या श्रेणी प्राप्त थी। तो मनसबदारी व्यवस्था मनसबदारी व्यवस्था जो थी अकबर के समय में बहुत ही महत्वपूर्ण थी और ये मनसबदारी व्यवस्था मध्य एशिया मंगोलिया से ली गई थी। तो मनसब शब्द का अर्थ आप जान लीजिए श्रेणी या पद, श्रेणी यानी हायरार्की और पद से था और मनसबदार का अर्थ ऐसे अधिकारी से था जिसको कि शाही सेना में पद या श्रेणी प्राप्त होती थी। आपको बता दिया गया कि मुगल मनसबदारी व्यवस्था मध्य एशिया यानी मंगोलिया से ली गई थी। और इस प्रकार देखा जाए तो मुगल काल में जो सैन्य विभाजन था वो चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोल सेना में किया गया था। दोस्तों, अकबर की मनसबदारी व्यवस्था दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है। अकबर की मनसबदारी व्यवस्था दशमलव प्रणाली पर आधारित थी और अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था को अपने शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष में प्रारंभ किया था। तो इतिहास के अंतर्गत ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है कि अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था को अपने शासनकाल में कब प्रारंभ किया था। तो अकबर ने अपने शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष में मनसबदारी व्यवस्था को प्रारंभ किया था और मनसबदारी व्यवस्था भारत में जो मुगलों द्वारा प्रारंभ की गई ये मंगोलिया यानी मध्य एशिया से ली गई है। दोस्तों, मनसबदार जो थे वो तीन वर्गों में विभक्त थे। पहला 10 से 500 तक के मनसबदार, 500 से 2500 तक के अमीर और 2500 से ऊपर अमीर ए आजम कहलाते थे। और जात और सवार की दृष्टि से भी तीन श्रेणियां थीं। दोस्तों, आप जान लीजिए कि मनसबदार और जात और सवार ये तीन तीन श्रेणियों में विभाजित थे। दीवान शब्द आप आजकल सुनते होंगे दोस्तों। दीवान शब्द जो है ये फारसी भाषा का शब्द है और खलीफा उमर के काल में मुसलमानों ने इसे अपनाया था। और अकबर के शासनकाल में नौवें वर्ष से लेकर तीसवें वर्ष तक दीवान पद मुजफ्फर खां तुर्बती, राजा टोडरमल और ख्वाजा शाह मंजूर के हाथों में रहा था। तो दोस्तों, अकबर के समय में जो दीवान का पद था ये मुजफ्फर खां तुर्बती, राजा टोडरमल और ख्वाजा शाह मंसूर के हाथों में रहा। दीवान बहुत ही महत्वपूर्ण पद था क्योंकि यह आर्थिक मामलों और राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी होता था। दोस्तों, अकबर के शासनकाल में भू राजस्व वसूली के लिए जब्ती प्रणाली का प्रचलन हुआ। जब्ती प्रणाली अकबर के शासनकाल में भू राजस्व की वसूली के लिए प्रारंभ हुई थी। ये भूमि का सर्वेक्षण भू राजस्व निर्धारण के लिए दस्तूर उल अमल और जब्ती खसरे की तैयारी पर आधारित होती थी। अकबर ने अपने शासनकाल के चौबीसवें वर्ष में यानी 1580 ईस्वी में आईने दहसाला यानी टोडरमल बंदोबस्त नामक नई कर प्रणाली शुरू किया और इस प्रणाली का वास्तविक प्रणेता राजा टोडरमल था और इसी कारण इसको टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है। दोस्तों, टोडरमल बंदोबस्त के अंतर्गत अलग-अलग फसलों के पिछले 10 वर्षों का उत्पादन और उसी समय के उनके प्रचलित मूल्यों का औसत निकालकर उस औसत का एक तिहाई हिस्सा राजस्व के रूप में वसूला जाता था। तो एक प्रकार से ये जो प्रक्रिया थी या टोडरमल बंदोबस्त की जो व्यवस्था थी ये काफ़ी कठिन तो थी ही, लेकिन सुविधाजनक भी थी। दोस्तों, अकबरकालीन भू राजस्व व्यवस्था की जो दहसाला पद्धति को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है। आगे आइए देखते हैं दोस्तों, एक इतिहासकार हैं राल्फ फिंच, पंद्रह सौ तिरासी से छियासी ईस्वी में फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। तो राल्फ फिंच ये फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था, याद रखिएगा। अकबरकालीन निर्मित फतेहपुर सीकरी की प्रमुख इमारतें जो हैं वो दीवाने आम, दीवाने खास, मरियम महल, तुर्की सुल्ताना का महल, बीरबर महल इत्यादि थे। दोस्तों, तुर्की सुल्ताना का महल इतना सुंदर है कि पर्सी ब्राउन ने उसे स्थापत्य कला का मोती कहा है। पर्सी ब्राउन एक इतिहासकार हैं, उन्होंने तुर्की सुल्ताना के महल को स्थापत्य कला का मोती कहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप अलग से नोट कर लीजिएगा। दोस्तों, पंचमहल पिरामिड के आकार का पांच महलों का भवन था और ये भारतीय बौद्ध विहारों के अनुरूप था। अकबर का मकबरा, तो अकबर का मकबरा सिकंदरा नामक गांव में स्थित है, जिसे सुल्तान सिकंदर लोदी ने अपने नाम पर बसाया था। अकबर में अकबर ने सिकंदराबाद का जो सिकंदरा का नाम था बहिस्ताबाद रखा था। तो याद रखिएगा, अकबर का मकबरा सिकंदरा में है, इसे सुल्तान सिकंदर लोदी ने अपने नाम पर बसाया था, लेकिन अकबर ने इसका नाम बहिस्ताबाद रखा था। इसके निर्माण की योजना अकबर ने बनाई थी, लेकिन निर्माण जहांगीर ने 1613 ईस्वी में करवाया था और यह एक पांच मंजिला मकबरा है।
दोस्तों, अकबर ने फतेहपुर सीकरी में 1575 ईस्वी में इबादत खाने की स्थापना की थी और इसका उद्देश्य दार्शनिक और धार्मिक विषयों पर वाद विवाद करना था और इसमें सभी धर्मों के धर्मगुरुओं और जो लोग जानकार थे, यानी कि धर्म विशेषज्ञ लोगों को आमंत्रित किया जाता था। दोस्तों 1578 में सभी धर्मावलंबियों के लिए इबादत खाने का द्वार खोल दिया गया था और पंद्रह में अकबर ने समस्त धार्मिक मामलों को अपने हाथ में लेने के लिए महजरनामा की घोषणा की थी। महजरनामा अबुल फजल के पिता शेख मुबारक ने तैयार किया था। महजर को स्मिथ और बुलजले हेग ने अचूक आज्ञा पत्र कहा है। दोस्तों, महजर जारी करने के बाद अकबर ने सुल्तान ए आदिल का इमाम ए आदिल की उपाधि धारण की थी। तो महजर जारी करने के बाद अकबर ने सुल्तान ए आदिल या इमाम ए आदिल की उपाधि धारण की थी। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य अकबर से संबंधित, अकबर ने पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में तौहीद ए इलाही या दीन ए इलाही की स्थापना की थी। दोस्तों, अकबर ने दीन ए इलाही की स्थापना कब की थी? पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। दोस्तों, दीन ए इलाही के अंतर्गत अकबर ने सभी धर्मों के मूल सिद्धांतों को सम्मिलित करके इसे सर्व सर्वमान्य बनाने का प्रयास किया था। और दीन ए इलाही वास्तव में देखा जाए तो सूफी सर्वेश्वरवाद पर आधारित एक विचार पद्धति थी और इस नवीन संप्रदाय का प्रधान पुरोहित अबुल फजल था और हिंदुओं में केवल बीरबल यानी कि बीरबल ने इसे स्वीकार किया था। तो दीन ए इलाही जो पंद्रह सौ बयासी में अकबर द्वारा शुरू किया गया था, इस नवीन संप्रदाय का प्रधान पुरोहित अबुल फजल था और हिंदुओं में केवल बीरबल ने इसे स्वीकार किया था। एक प्रश्न पूछा जाता है, बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? तो दोस्तों, बीरबल का वास्तविक नाम महेश दास था। अगला है कि जहांगीर के समकालीन मोहसिन फानी ने अपनी रचना दबिस्तान ए मजाहिब में पहली बार दीन ए इलाही को एक स्वतंत्र धर्म के रूप में उल्लेख किया था। दोस्तों, अकबर ने अपने राजकवि फैजी की अध्यक्षता में एक अनुवाद विभाग की स्थापना भी की थी। तो ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की थी? राज्य कवि फैजी की अध्यक्षता में अनुवाद विभाग स्थापित किया गया था। दोस्तों, अकबर के आदेश से महाभारत के विभिन्न भागों का रज्मनामा नाम से फारसी में अनुवाद नकीब खां, बदायूनी और फैजी आदि विद्वानों द्वारा सम्मिलित प्रयासों से किया गया। तो अकबर के आदेश से महाभारत के विभिन्न भागों का अनुवाद किया गया और इसके अनुवाद को रज्मनामा कहा जाता है। और रज्मनामा किसी एक विद्वान द्वारा जो है अनुवादित नहीं है, बल्कि नकीब खां, बदायूनी और फैजी आदि इसमें सभी विद्वानों का जो है सम्मिलित प्रयास शामिल है।
दोस्तों, बदायूनी ने रामायण का, फैजी ने लीलावती का और अबुल फजल ने कालिया दमन का फारसी में अनुवाद किया था। अब आइए देखते हैं मुगल कालीन प्रमुख पुस्तकें और उनके लेखक। हुमायूं नामा, हुमायूं नामा की रचना गुलबदन बेगम ने की थी। अकबरनामा अबुल फजल, मुंतखब उल तवारीख ये बदायूनी की रचना है। तारीख़ सलातीन अफगाना अहमद यादगार, तबकाते अकबरी निजामुद्दीन अहमद की रचना है। तारीख़ शेरशाही अब्बास खां सरवानी की, नुस्खा ए दिलकुशा, देखिए नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन की रचना है। और आलमगीर नामा मिर्जा मोहम्मद काजिम की रचना है। चहार चमन चंद्रभान ब्राह्मण और सियार उल मुतखरीन गुलाम हुसैन की रचना है। दोस्तों, इकबाल नामा ए जहांगीरी ये मोतबिंद खां ने लिखी है। अकबर ने मोहम्मद हुसैन को जरी कलम की उपाधि प्रदान की थी। तो जरी कलम की उपाधि अकबर ने मोहम्मद हुसैन को दी थी। और इसके अलावा जैन साधु हर विजय सूर्य को जगत गुरु की उपाधि से अकबर द्वारा सम्मानित किया गया था। और एक अन्य विद्वान जिन चंद्र सूरी को युग प्रधान की उपाधि दी गई थी अकबर के द्वारा। देखिए, जैन साधु हर विजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया और एक अन्य विद्वान जिन चंद्र सूरी को युग प्रधान की उपाधि से विभूषित किया गया था। दोस्तों, अकबर ने सूफी मत में अपनी आस्था जताते हुए चिश्तिया संप्रदाय को समर्थन दिया था। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की अजमेर स्थित दरगाह पर दर्शन के लिए वो अक्सर जाता था और अकबर अपनी उदार धार्मिक नीति के अंतर्गत पंद्रह सौ बासठ में दास प्रथा, पंद्रह सौ तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर और पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर को समाप्त कर दिया। तो ये जो वर्ष हैं इनको आप याद रखिएगा। अकबर ने अपनी उदार धार्मिक नीति के अंतर्गत पंद्रह सौ बासठ में दास प्रथा को, पंद्रह सौ तिरसठ में तीर्थ यात्रा को और पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर को समाप्त कर दिया। और अपने सामाजिक सुधार के अंतर्गत उसने बाल विवाह और सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। और दोस्तों, अकबर पहला मुस्लिम शासक था जिसने इस बात का अनुभव किया कि मुगल साम्राज्य की सुदृढ़ता के लिए भारत की बहुसंख्यक हिंदू जनता का सहयोग प्राप्त करना बहुत जरूरी है। उसने हिंदू मुस्लिम समुदायों को राष्ट्रीय एकता के सूत्र में भी बांधने का प्रयास किया और अकबर स्वयं होली और दिवाली जैसे त्योहारों तथा उत्सवों में भाग लेता है, लेता था, जो इसकी धार्मिक सहिष्णुता को दर्शाता है।
दोस्तों, अकबर ने तुलादान, झरोखा दर्शन आदि विभिन्न हिंदू प्रथाओं को भी स्वीकार किया था। एक इतिहासकार हैं लेन पुल। लेन पुल के अनुसार हिंदू राजाओं को एकजुट कर लेना अकबर के समय की सबसे स्पष्ट विशेषता थी। और डॉक्टर आर पी त्रिपाठी के अनुसार अकबर अपने युग की संतान और पिता दोनों था। तो लेन पुल, लेन पुल कहते हैं कि हिंदू राजाओं को एकजुट कर लेना अकबर की सबसे स्पष्ट विशेषता थी। और इतिहासकार डॉक्टर आर पी त्रिपाठी के अनुसार अकबर अपने युग की संतान और पिता दोनों था। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत मुगल काल में अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। इसमें कुछ प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो आए हुए सन और वर्ष हैं आप उनको भी तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि कई सारे प्रश्न तिथियों से और वर्ष यानी सन से पूछे जाते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।